भारत माता की भारत माता की मुख्यमंत्री स्रिमान सिवराशी चौवाण केंद्रियम मंत्री मंडल की मेरे सहयोगी गान स्रिमान नरेंद्रसी जी तोमार विरेंद्र कुमार जी जोतिजादित्य सिंधिया जी अन्य सभी महानुभाव और यहां इतनी बड़ी तादाद में पधारे हुए मेरे सभी परिवार जनों गुआलियर की इस एतियासिक धर्ती को मेरा शत शत नमन यह धर्ती, साहस, स्वाविवान, सैन्य गोरो, संगीत, स्वाद और सर्षों का प्रतीक है गुआलियर ने देश के लिए एक से एक क्रांति वीर दिये गुआलियर चंबल ने राष्ट रक्षा के लिए हमारी सेना के लिए अपनी वीर संताने दी है गुआलियर ने भाजपा की नीती और नेत्रुत्व को भी आकार दिया है राज माता विजया राजे सिंधिया जी, कुशाबाव ठाकरे जी, अटल्वेहरी वादपाई जी को गुआलियर की मिट्टी ने गड़ा है ये धर्ती अपने आप में एक प्रेरणा है इस मिट्टी से जो भी देशभक्त निकला उसने खुद को राष्ट के लिए खपा दिया उसने अपना जीवन राष्ट के नाम कर दिया मेरे परिवार जनो हम जैसे करोडों भारतियों को देश की आजादी के लिए लड़ने का सवभाग्य नहीं मिला लेकिन भारत को विक्सित बनाने भारत को समर्द्य बनाने का दाईत्वा हम सब पर कंदों पर है आज भी इस मिशन को आगे बढ़ाने फिर एक बार मैं आपके बीच ग्वालियर आया हूँ अब यहां लगबग उननीस हजार करोड रुपिये के विकास कारियों का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है और मैं देख रहा था कि एक के बाद एक लोकारपन की या सिलान्यास के कर्टेन खुल रहे थे इतनी बार कर्टेन खुले कि आप तालिया बजाते ठक गए आप कलपना कर सकते हैं कि एक साल में कोई सरकार जितने लोकारपन और सिलान्यास का काम नहीं कर सकती आज एक दिन में हमारी सरकार कर सकती है और लोक ताली बजाते ठक जाते हैं इतने काम करने का सामर्त रखते हैं मेरे परिवार जनो दसरे धंते रास और दिपावली से पहले मद्द प्रदेश के करीब सवाद दो लाग परिवार आज अपने नए घर में गरह प्रवेश कर रहे हैं आज कनेक्टिविटी के भी कई प्रोजेक्ट का यहां शुभारंब हुआ है उज्जेन में विक्रम उद्योगपुरी और इंदोर में मल्टी मोडल लोजिस्टिक पार्क मद्द प्रदेश के अउद्योगी करण का विस्तार करेंगे यहां के युवाओं के लिए हजारों नए रोजगार उसके लिए निर्माण होने वाले हैं नए अवसर बनने वाले आज आई आई टी इंदोर में भी बहुत काम नए शुड़ू हुए आज ग्वालियर के साथ साथ विदिशा, बैतूल, कटनी बुरानपूर, नर्सीपूर, दमो और साजापूर को नए स्वास्त केंद्र भी मिले है ये केंद्र आईश्मान भारत हेल्थ इंफ्रास्टेक्टर मिशन के तहद बने इनमें गंभीर बिमारियों के इलाज की सुविदा है मैं इन सभी के लिए आप सबको मंत्र प्रदेश के मेरे परिवार जनों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ साथियों ये जो इतने सारे काम है ये डबल इंजिन सरकार के साजा प्रयासों का परिणाम है जब दिल्ली और भोपाल दोनों जगह समान सोच वाली जनता जनारदन को समर्पिज सरकार होती है तब ऐसे काम और तेजगती से होते हैं इसलिए आज मद्रदेश का भरोसा डबल इंजिन सरकार पर है डबल इंजिन यानि MP का डबल विकार मेरे परिवार जनों बीते वर्षों में हमारी सरकार मद्रदेश को बिमारू राज्य से डेश के डेश के टॉप टेन राज्यों में ले आई है यहां से अब हमारा लक्ष मद्रदेश को डेश के टॉप तीन राज्यों में ले जाने का है MP टॉप थ्री में जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए MP का थान टॉप तीन में होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए बड़े गर्व के साथ तीन तक पहुचना है कि नहीं पहुचना है यह काम कौन कर सकता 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 है यह गारंटी कौन दे सकता है यह गारंटी कौन दे सकता है आपका जबाब गलत है ये गारंटी ये गारंटी एक जिम्मेदार नागरिक के नाते आपका एक वोट मज़्द प्रजेस को नमबर तीन पर ले जा सकता है जी डबन एंजिन को दिया आपका हर वोट MP को टॉप थ्री में पहुचाएगा मेरे परिवार जनो MP का विकास वो लोग नहीं कर सकते जिनके पास ना तो कोई नई सोच है न विकास का रोड मैप है इन लोगों का सिर्फ एक ही काम है देश की प्रगती से नफरात भारत की योजनाओं से नफरात अपनी नफरत में ये देश की उप्लब्दियों को भी भूल जाते हैं आज आप देखिए पूरी दुनिया भारत का गवरवगान कर रही है दुनिया में भारत का डंका बज रहा है कर नहीं बज रहा है बज रहा है कर नहीं बज रहा है आज दुनिया को भारत में अपना भविश्य दिखता है लेकिन जो राज नीती में उल्जे हुए है कुर्सी के सिवा जिनको कुछ नजर नहीं आते उन्हें आज दुनिया में हिंदुस्तान का डंका बजना भी अच्छा नहीं लगता है भारत सोचिये दोस्तों नव वर्षों में दसवे नंबर से पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बन गया है लेकिन ये विकास विरोधी लोग ये सिद्ध करने में जुटे हैं कि ऐसा हुआ ही नहीं है मोधी ने गरंटी दी है कि अगले कारकाल में भारत दुनिया की टॉप तीन इकोनोमी में एक नाम हमारे हिंदुस्तान का होगा इससे भी सत्ता भूखे कुछ लोगों के पेट में दर्द हो रहा है मेरे परिवार जनो विकास विरोधी लोगों को देश ने छेट दसक दिये थे साट साल कोई कम समय नहीं होता है अगर नव साल में इतना काम हो सकता है तो साट साल में कितना हो सकता था उनके पास भी मोका था वो नहीं कर पाए ये उनकी नाकामी है वो तब भी गरीबों की भावनाओं से खेलते थे आज भी वही खेल खेल रहे है वो तब भी जात पात के नाम पर समाज को बाणते जे आज भी वही पाप कर रहे है वो तब भी आकंटल प्रस्टाचार में डुबे रहते थे और आज तो वो एक से बढ़ करे गोर प्रस्टाचारी हो गए है वो तब भी सिर्फ पर सिर्फ एक परिवार का गवरवगान करते थे आज भी वो ही करने में वो अपना भविश्य देखते हैं इसलिए उनको देश का गवरवगान पसंद नहीं आता मेरे परिवार जनो मोदी ने गरीब बलीद पिछडे आधिवासी परिवारों को पक्के घर की गारंटी दी है अभी तक इसके तहट देश में चार करोड़ परिवारों को अपने पक्के घर मिल चुके हैं यहाँ MP में भी अभी तक लाखों घर गरीब परिवारों को दिये जा चुके हैं और आज भी इतनी बड़ी मात्रा में गरों का लोकारपण किया गाए जमी इन लोगों की सरकार दिल्ली में थी तब गरीबों के घर के नाम पर भी सिर्फ लूट होती थी यह लोग जो गर बनवाते थे वो रहने लाइक भी नहीं होते थे देश बर में ऐसे लाखों लाभारती थे जिन्नोंने कभी उन गरों में पैर तक नहीं रखा लेकिन आज जो गर बन रहे हैं उनमें खुशी-खुशी ग्रह प्रवेश हो रहा है ऐसा इसलिए क्योंकि यह घर हर राभारती बहन भाई खुद अपने हिसाब से बना रहा है अपने सपनों के नुरुप अपनी जरुतों के हिसाब से अपना गर बना रहा है हमारी सरकार जैसे जैसे काम होता जाता है टेकनोलोजी उनके माध्यम से मोनिटर होता है और तुरंत उसके खाते में सिधे पैसे भेज देती है कोई चोरी नहीं होती है, कोई कटकी कमपने नहीं, कोई प्रक्ताचार नहीं और उसका घर बनना आगे बढ़ जाता है पहले घर के नाम स्रिफ चार दिवारे खड़ी होती थी आज जो घर मिल रहे हैं इनमें टॉयलेट, बिजली, नल से जल, उजवला की गैथ सब कुछ एक साथ मिलता है आज यहां ग्वालियर और शोपुर जिले के लिए एहम जल परी योजनाओं का भी काम शुरू हुआ है ये भी इन घरों में पानी की सप्लाई में मदद करेगी साथियों इन घरों की लक्ष्मी याने मेरी माताए बेहने घर की मालिक हो ये भी मोदी ने सुनिश्चित किया है आपको पता है न कि पीएम आवाज योजना के घरों की रजिस्ट्री महिलाओं के नाम भी होती है पीएम आवाज योजना के घरों से करोडों बेहने लखपती हुई है जिनके नाम कोई संपती नहीं थी उनके नाम पर लाखों के घर रजिस्ट्र हुई है आज भी जो घर मिले है उनमें से ज़्यादातर घरों की रजिस्ट्री बेहनों के नाम पर है और भाईयो बेनो, मोदी ने अपनी गरंटी पूरी की है, मैं एक गरंटी आप बेनों से भी चाहता हूं मैं जड़ा बेहनों से पूछना चाहता हूँ मैंने तो मेरी गरंटी पूरी की आप एक गरंटी देगी आप मुझे गरंटी देगी पक्का देगी तो मुझे गरंटी चाहिए गर मिलने के बाद अपने बच्चों को अच्छे से पढ़ाना है कोई न कोई काउशल सिखाना है करोगे आपकी इस गयरंटी मुझे काम करने की ताकत देती है मेरे परिवार जिनो नारी ससक्तिकरन भारत के लिए बोड बैंक का नहीं बलकि राष्ट कल्यान का राष्ट निर्मान का एक समर्पित मिशन है हमने देखा है कि पहले अनेग सरकारे आई गई हमारी बेहनों को लोगसभा और सौंसज में 35% आरक्षन के जूटे वादे करके बार बार बोट मांगी गए लेकिन सौंसज में साजिस करके कानून बनाने से रोका गया बार बार रोका गया लेकिन मोदी ने बेहनों को गारंटी दी दी और मोदी की गारंटी याने हर गारंटी के पुरा होने की गारंटी आज मारी शक्ति बंदियन अधिनियाम एक सच्चाई बन चुका है मैं इस सभाव है और आगे के लिए भी मैं चाहूंगा अपनी ये विकास की गाथा में हमारी मात्रु शक्ति की भागिदारी और ज्यादा बड़े और प्रगति का रास्ता खुले उसी दिशा में हमें आगे जाना है बाईयो बेहनों आज विकास की चितनी परीजे उजना हमने आगू की है वो सारी हमें ये कानून पास होने से एक ताकत मिलने वाली है मेरे परिवार जनों ग्वालियर चंबल आज अउसरों की भूमी बन रहा है लेकिन हमेशा स्तिती ऐसी नहीं थी जो कई-कई देसकों तक सरकार में रहे उसके नेता आज यहां बड़ी-बड़ी बाते करते हैं इनका ट्रेक रेकोर्ड क्या है जो हमारी व्वास आती है जो फर्स्ट टाइम बोटर्स हैं उन्होंने तो अपने पूरे जीवन में सिर्फ बाजेपा का सरकारी देखी है उन्होंने तो एक प्रकतिशिल मत्रदेश देखा है विरोधी दलों के जो यह बड़ बोले देता है इनको कई दसकों तक मत्रदेश पर साथन का मोका मिलाता उनके सासन काल में ग्वाली और चम्मल में अन्याय और अत्याचार ही फ़ला पुला उनके सासन में सामाज ए ग्णयाय हाच्चे पर था तब कमजोर की दलीत और पिछड़े की सुनवाई नहीं होती थी लोग कानून अपने हाथ में लेते थे सामान निजन का सड़क पर आना जाना मुश्किल हो गया था बहुत परिशम के हमारी सरकार इस ठेत्र को आज की स्थिति तक पहुंचा पाई है अब यहां से हमें पीछे नहीं देख रहा है मद्ध पुदेश के लिए अगले पांच साल बहुत अहम है आज देखिए ग्वालियर में नया एर्पोर्ट टर्मिलल बन रहा है एलिवेटेड रोल बन रही है जहां हजार बेड का नया अस्पताल बनाए नया बसद्धा अध प्रकार जरूरी है साथियों आदुनिक इंफ्रासेक्टर से जीवन सुगम तो होता ही है यह समुरुद्धी का भी रास्ता है आज ही जाववा मंसौर और अक्लाम को जोडने वाली आठ लेंड के एक्प्रेजवे का भी लुकारफण हुआ है पिछली सताब्धी का मद्ध से टू लेंड की अच्छी सड़कों के लिए भी तरस्ता था अब आज एमपीक में आठ लेंड के एस्प्रेजवे बन रहे हैं इंदोर दिवास और हर्दा को जोडने वाली फोर लेंड सड़क पर भी आज काम चुरू आए रेल्वे के ग्वालियर से सुमावली सेक्शन को ब्रॉड गेज में बदलने का काम भी पूरा कर लिया गया है अभी इस पर पहली ट्रेन को हरी जंडी भी दिखाए गई है कनेक्टमीटी के इन सभी कारियों से इक्षेतर को बहुत बड़ा लाप होने वाला है साथ क्यों आधुनिक इंफ्रासेक्टर और अच्छी कानुन व्यवत्ताते किसान हो या फिर उद्योग व्यापार कारोवार सब फलते फुलते हैं जहां विकास विरोधियों की सरकार आती हैं वहां ये दोनों सिट्रम चर्मरा जाते हैं आप राजिस्तान में देखिए सरय गले काटे जाते हैं और वहां की सरकार देखती रहती है एक विकास विरोधियों लोग जहां जाते हैं वहां तुष्ठी करण भी आता है इससे गुंडे अपरादी दंगाई और प्रस्टाचारी बेलगाम हो जाते हैं महला उपर दली पिछड़े आदिवासियों पर अत्य प्रस्टाचार बढ़ते हैं बीते सालों में इन विकास विरोधियों के राज्यों में क्राइम और करप्शन सबसे दिख बड़ा है बंत प्रदेश के इन लोगों से बहुत सावधान रहना है मेरे परिवार जनों हमारी सरकार हर वर्क हर छेत्र तक विकास पहुंचा रिग सबर्पीत है जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोधी पूछता है मोधी पूजता है मैं आप से जानना चाहता हूं क्या 2014 से पहले किसी ने दिव्यांग सब्द सुना था जो शारीक रुप से किसी जनोती से गिरे रहते से उन्हें पहलों की सरकारों द्वारा ऐसे ही बेसारा छोड़ दिया गया था यह हमारी सरकार है जिसने दिव्यांग जोनों की चिंता की उनके लिए आधुनिक उपकरान मोहिया कराए उनके लिए कॉमन साइन लेंगवेज भिक्सित करवाई आज यहां ग्वालियर में दिव्यांग साथियों के लिए नए स्पॉर्ट सेंटर का उद्गाटन हुआ है इससे देश पे एक बड़े स्पॉर्ट हपके रुप्पे ग्वालियर के पैचान और ससकत होगी और साथियों मेरी बात पे विश्वास करना दुनिया के अंदर खेल की चर्चा होगी दिव्यांग जनों के खेल की चर्चा होगी गालियर का नाम रोशन होने वाला है लिख लिख जिए और इसलिए मैं कहता हूँ जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोधी पूछता है उनको मोधी पूजता है इतने सालों तक देश के छोटे किसानों को किसे ने नहीं पूछा इन छोटे किसानों को मोधी ने पूछा उनकी चिंता की पी-एम किसान सम्मान निजिके माध्यम से देश के हर छोटे किसान के खाते में अब तक 28,000 रुपिये हमारी सरकार ने भेजे हैं हमारे देश पे डाई करोड छोटे किसान ऐसे हैं जो मोटा अनाज उगाते हैं मोटा अनाज उगाने वाले छोटे किसानों की भी पहले किसी ने चिंता नहीं की यह हमारी सरकार है जिसने मोटे अनाज को स्री अन्न की पहचान दी है उसे दुनिया भर के बाजारों में ले जा रही है साथ क्यों हमारी सरकार की इसी भावना का एक और बड़ा प्रमाण पीम विश्व कर्माई हो जना है हमारे कुमार भाइबेन, लोहार भाइबेन, सुतार भाइबेन, सुनार भाइबेन, मालाकार भाइबेन, दरजी भाइबेन, दोभी भाइबेन, जूतेर बनाने वाले भाइबेन, बाल काटने वाले भाइबेन, ऐसे काम करने वाले लोगों के लिए, अनेक साथी हमारे जीवन पीछे रह गए थे अब इनको आगे लाने का बहुत बड़ा भ्यान मोदी ने चलाया है इन साथियों को ट्रेंडिंग देने के लिए हजार रुपिय सरकार देगी आदुनिंग पंदरा हजार भी इन साथियों को दिया जा रहा है विश्व करमा साथियों को रिन की गरंटी मोदी ने लिए केंदर सरकार ने लिए है मेरे परिवार जनो देश के विकास विरोधी राजरितिक दल मद्दब देश को पिछे ले जाने की इच्छा रखते हैं जबके हमारी डेबल इंजिर की सरकार बविश्की सोच रखती है इसलिए विकास का भरोता सिर्फ पर सिर्फ डेबल इंजिरी सरकार पर कर सकते हैं इन मद्दप देश को विकास के पभाने पर देश पर टौप के राज्यों में लाने की गारंटी सिर्फ हमारी सरकार दे सकती है। मैं अभी शिवराज जी बता रहे थे खिस स्वच्चता में मद्दप देश देश में नम्ब एख है। आज गांदी जनती है, गांदी मी जी स्वच्शता की बात करते थे, कल पुरे देश में स्वच्शता का करकम हुआ, एक भी Congre वालों को पसंद नहीं है वो मद्दप्रदेश का क्या भला करेंगे भईया ऐसे लोगों पर वरोसा कर सकते हैं क्या और इसलिए मैं आप सब से आगर करता हूं भाईयुवनों विकास की जरप्तार को आगर बढ़ाना है बहुत तेजी से बढ़ाना है और जाब इतनी बड़ी चाजाज में आशिरवाद देने आये मैं ग्वाली चम्मल के अपसाथियों को इतनी बड़ी संख्या में यहां आशिरवाद देने के लिए पधारने पर रजय से आभार व्यक्त करता हूं मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवा झाल